आज मैं बताने वाला हूं कि mcafee antivirus software को रिन्यू कैसे करते हैं। mcafee बहुत ही पॉपुलर antivirus software है। करीब दो सालों से मैं इसको यूज कर रहा हूं। अब मेरी mcafee की सब्सक्रिप्शन 10 दिनों में ख़त्म होने वाली है। आगे भी इसे यूज करने के लिए मुझे इसको रिन्यू करना होगा। तो चलिए जानते हैं mcafee antivirus software को रिन्यू करने का पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप। इसके लिए सबसे पहले mcafee antivirus software को ओपन कर लेना होगा। यह है mcafee antivirus software. यहाँ आप देख सकते हैं मेरी सब्सक्रिप्शन 10 दिनों में ख़त्म होने वाली है। यहाँ आपको रिन्यू का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप mcafee को रिन्यू कर सकते हैं। इसके अलावा आप माई सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करके भी रिन्यू कर सकते हैं। चलिए हम माई सब्सक्रिप्शन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ आपको रिन्यू का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यह एक ब्राउज़र ओपन हो गई है। यहाँ आपको रिन्यू के दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक एक साल का और दूसरा दो साल का। एक साल के लिए आपको आठ सौ रुपया पेमेंट करना होगा और दो साल के लिए आपको पंद्रह सौ रुपया पेमेंट करना होगा। आज हम एक साल की सब्सक्रिप्शन लेने वाले हैं तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे और फिर रिन्यू नाउ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ आपको पेमेंट के तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, एक क्रेडिट कार्ड, दूसरा डेबिट कार्ड और तीसरा नेट बैंकिंग। यदि आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कार्ड नंबर लिख देना होगा। फिर आपको यहाँ अपना फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। फिर आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड की एक्सपायरी डेट फिल कर देनी है। फिर यहाँ पर क्रेडिट कार्ड की सीवीवी नंबर टाइप कर देना है। फिर आपको यहाँ पर फ्लैट बिल्डिंग का नाम नंबर डाल देना है। फिर आपको यहाँ पर रोड का नाम डाल देना है। फिर आपको यहाँ अपने शहर का नाम टाइप कर देना है। फिर आपको यहाँ अपना पोस्टल कोड टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर क्लिक करके अपने राज्य को सेलेक्ट कर लेना है। यदि आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड का नंबर टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर डेबिट कार्ड की एक्सपायरी डेट फिल कर देना है। फिर यहाँ पर डेबिट कार्ड का सीवीवी नंबर टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर फ्लैट बिल्डिंग का नाम, यहाँ पर रोड का नाम, यहाँ पर अपने शहर का नाम और यहाँ पर पोस्टल कोड टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर क्लिक करके अपने राज्य का नाम सेलेक्ट कर लेना है। वहीं यदि नेट बैंकिंग से पेमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर बिल्डिंग फ्लैट का नाम, यहाँ पर रोड का नाम, यहाँ पर अपने शहर का नाम और यहाँ पर पोस्टल कोड टाइप कर देना है। फिर यहाँ पर क्लिक करके अपना राज्य सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको इसकी टर्म्स और कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और फिर प्लेस ऑर्डर पर क्लिक कर देना है।
यह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट खुल गई है। अब आपको यहाँ अपना यूज़र नेम और यहाँ पर पासवर्ड टाइप करके लॉगिन पर क्लिक कर देना है। अब आपको इसको चेक करके कंफर्म कर देना है। अब आपके मोबाइल पर 8 डिजिट का सिक्योरिटी कोड आया होगा, उसे आपको यहाँ पर इंटर कर देना है और फिर कंफर्म कर देना है। हमने सक्सेसफुली mcafee की सब्सक्रिप्शन रिन्यू कर ली है। इसकी रिसिप्ट कॉपी हमारी ईमेल पर भेज दिया गया है। आप यहाँ पर क्लिक करके इसके ऑर्डर डिटेल्स को देख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ से इसकी प्रिंट कॉपी निकाल सकते हैं। अपनी सब्सक्रिप्शन को वेरीफाई करने के लिए आपको नीचे चले आना है टास्क बार में, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ आपको mcafee का आइकन दिखाई पड़ रहा है, इस पर आपको राइट क्लिक करना है और फिर वेरीफाई सब्सक्रिप्शन पर क्लिक कर देना है। इस तरह आपकी सब्सक्रिप्शन वेरीफाई हो जाएगी। इसके बाद आपको mcafee को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिन्यू का ऑप्शन नहीं है। यदि आप माई सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कि आपकी सब्सक्रिप्शन एक साल के लिए बढ़ा दी गई है। जहां रिन्यू करने के लिए 10 दिन बाकी थे, वहीं अब 374 दिन हो गए हैं। अब हमारी सब्सक्रिप्शन एक्टिव हो गई है। तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.